Welcome to Fantasy Tips by SL Champ. तो चलिए आज बात करने वाले हैं फिर से एनबीए मैच की। तो सुबह फिर से चार मैच है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे दो मैच, इस दोनों मैच के हम कवर करेंगे, जो कि पहला मैच आपको सुबह फोर थर्टी पे और सेकेंड जो है वो आपको फाइव थर्टी पे है, ठीक है। मैच का टाइमिंग क्या क्या है, फोर थर्टी और फाइव थर्टी। तो फोर थर्टी पे जगना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, फाइव थर्टी पे कोशिश करेंगे। तो इस टीम की जो हम आपको वीडियो दे रहे हैं, जो लोग भी खेलेंगे वो वीडियो टीम ऑलमोस्ट सेम रखिएगा। कोई प्लेयर अगर आउट रहता है तो बस उसको निकाल दीजिएगा, बाकी सबको सेम रखिएगा। जो प्लेयर आउट रहेगा उसके जगह पे आप दूसरा ले लीजिएगा, किसको लीजिएगा वो आइडिया मैं अभी आपको वीडियो में दे दूंगा। तो पहला मैच जो होने वाला वो इंडियाना पेसर और सैन एंटोनियो के बीच में, ठीक है। तो चलिए पहले हम इस मैच को कवर करते हैं। तो यहाँ से देख सकते हैं स्टार्टिंग फाइव, यहाँ पर सैन एंटोनियो के साइड से कोई भी इंजरी नहीं है, सारे प्लेयर्स खेलेंगे और यहाँ पे कोई इंजरी नहीं है। और यहाँ देखिए अगर हम इंडियाना पेसर्स के साइड से तो एम टर्नर बहुत अच्छा थ्री पॉइंटर है और ब्लॉक भी करता है, ये आउट है सेंटर से, डी थाइस भी आउट है। ऐसे केस में टी टेरी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और साथ ही साथ यहाँ से आपको ए निशम और जे स्मिथ, जेलन स्मिथ और ए निशम, ये दोनों भी आपको गेम टाइम डिसीजन है, खेलेंगे नहीं खेलेंगे पता नहीं। तो जे स्मिथ ट्राई कर सकते हैं, ठीक ठाक प्लेयर है, बट गेम टाइम डिसीजन है, खेलेगा या नहीं उस पर डाउट है, इसलिए इस प्लेयर को ज़रूर देखना है, ठीक है। अब हम करें फुल लाइनअप की बात और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं उसकी बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ से आप सैन एंटोनियो के साइड से टी जॉन्स को लीजिए, के जॉनसन, जे स्कॉलन अच्छा परफॉर्म किए पिछले मैच में भी आपने देखा, जैकब पॉल्टियर। कल जे प्रीमो को हम लोग नहीं ट्राई करेंगे, इसे पिछले मैच में हम लोग ट्राई किए थे और अच्छा परफॉर्मेंस भी दिया था, बट कल नहीं देगा। क्यों? क्योंकि गार्ड से और ही प्लेयर आ जाएंगे। उस दिन गार्ड से एक अच्छा प्लेयर आउट था, इसलिए मैंने जे प्रीमो को ट्राई किया था और उसने काम भी किया था। तो यहाँ पे कुछ पोजीशंस का रूल होता है, उस पर हम लोगों को ध्यान देना होता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम किसी दिन किसी प्लेयर को लिए तो हर दिन लेंगे, किस दिन लेना है किस दिन नहीं लेना है वो मैं बताऊँगा, उससे आइडिया लगेगा। पिछले मैच में बहुत कम लोगों ने जे प्रीमो को लिया नहीं लिया था, मतलब सबने इग्नोर कर दिया था, बट मैंने लिया था और लगभग क्रेडिट के हिसाब से चार, साढ़े चार या पाँच क्रेडिट का प्लेयर और इक्कीस बाईस पॉइंट दिया, बहुत ही अच्छा काम किया था। बट कल मुझे नहीं लग रहा कि जे प्रीमो कुछ खास कर पाएगा, ठीक है। यहाँ से आपको डी मैकडॉर्मेट, जे रिचर्डसन और जेट कॉलिन थोड़ा सा, बट उतना नहीं। या-, यानी कि इस टीम का इंपॉर्टेंट प्लेयर की अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट प्लेयर जो है आपको यही चार है, ठीक है, T Jones, के जॉनसन, जे एस कॉलिन और जैकब पॉल्टियर। और इधर नीचे से अगर आपको कोई देखना हो तो जे रिचर्डसन, मैकडॉर्मेट और कॉलिन, ये लोग कम इंपॉर्टेंट हैं। और इधर नीचे तो आप इसको छोड़ ही दीजिए। बात करते हैं इस साइड से इंडियाना पेसर से टी हालीबर्टन बहुत ही इंपॉर्टेंट, S P V pitch wise. उसके बाद आपको बी हिल्ड, टी टेलर और एक यहाँ इस प्लेयर को मार्क कीजिए बेनेडिक्ट मथुरिन, ये अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। और आई जैक्सन का भी थोड़ा सा अच्छा रह सकता है कल, क्यों रहेगा आई जैक्सन का वो मैं भी आपको बताऊंगा टीम पे, ठीक है। जे स्मिथ अभी गेम टाइम डिसीजन में है, अगर खेलते हैं तो उसको हम ट्राई करेंगे, अदरवाइज हम लोग टी टेरी के साथ चल जाएंगे। तो चलिए अभी मैं आपको एक टीम दिखाता हूँ।
तो इस टीम में आपको जितने प्लेयर दिख रहे हैं सब लगभग खेलेंगे। इस टीम को लगा के आप सेफली रख सकते हैं, अगर नींद ना भी खुले तो ये टीम बहुत ही परफेक्ट है। और कम्बिनेशन के कर के इस मैच में क्रेडिट की कोई इशू नहीं होगी, क्रेडिट आपके पास अच्छा खासा बचेगा, ठीक है। तो आप जो ही प्लेयर लेना चाहें ले सकते हैं। बट मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ तो अब यहाँ से देखिए, सबसे बात करते हैं यहाँ फॉरवर्ड से जे एस कॉलन हमने लिया, या फिर आप आई जैक्सन ले सकते हैं। जे एस कॉलन को नहीं मन है तो आप यहाँ से आई जैक्सन के साथ भी जा सकते हैं, ठीक है। बट जे एस कॉलन ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया पिछले मैच में भी, और दोनों ही ठीक प्लेयर हैं, आई जैक्सन या जे एस कॉलन, किसी एक को आप प्रीफर कर लीजिएगा। मैं फिलहाल के लिए जे एस कॉलन को प्रीफर कर रहा हूँ। सेंटर से तो यहाँ से जैकब पोल्टियर, बाकी आपको एम टर्नर आउट ही है, जेड कॉलिन कुछ खास करता नहीं है, और बाकी जे स्मिथ थोड़ा अच्छा कर सकता है तो उसका भी अभी गेम टाइम डिसीजन, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया है। बात करें फॉरवर्ड से तो यहाँ से टी हालीबुटन, के जॉनसन, इन दोनों को तो रखना ही है, एस पी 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 हैं ये दोनों, और सी दुराते एक मैंने रखा है। टी टेलर को भी आप रख सकते हैं, बट यहीं से चार ले लीजिएगा तो अदर पोजीशन से लेने में दिक्कत आएगी, ठीक है, इसलिए हमने टी टेलर को छोड़ दिया है। यहाँ से बी हिल्स और इस प्लेयर को जो मैं बोला आपको कि ध्यान में रखिएगा, बैंडिट मर्थरिन को, इस प्लेयर को हम लोग कल लेंगे क्योंकि इसका प्रोजेक्शन अच्छा है, ये प्लेयर अच्छा कर सकता है और बहुत कम लोग इसको लेके आएंगे। अगर आप चाहें तो डी वेसल के साथ भी जा सकते हैं, अगर नहीं जाना है इसके साथ, रिस्क नहीं लेना है तो सेफ है डी वेसल, आप डी वेसल के साथ जाइए, बट अगर रिस्क लेना है तो आप जाइए इसके साथ, बट सेफ अगर हम लोग आप लोग को दें अगर तो आप डी वेसल देंगे। और यहाँ से टी जॉन्स, ठीक है। तो ये टीम आप फिलहाल लगाइए, डी वेसल ही लीजिए, रिस्क कभी मत लीजिए, ठीक है। तो अब चलिए हम नेक्स्ट टीम की बात करते हैं। तो सेकंड मैच जो है ये आपको मिनोस्टा और उत्थाजक के बीच में है, ये साढ़े पाँच बजे फाइव थर्टी पे है ये मैच। तो इस मैच की बात करें तो चलिए मैं आपको दिखा दूँ कल कौन-कौन से प्लेयर खेलेंगे और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं। स्टार्टिंग की बात करूँ तो यहाँ से देख सकते हैं उत्थाजक का Mike Conley, J Clarkson, L मर्करिन, जे वांडरविथ, के ओलियांक, और आउट जो है बस एक यू उजाबैक, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लगभग सब प्लेयर हैं यानी कि। और यहाँ से मिनिमा के साथ से देखें तो D Russell, A Edward, J McDaniel, K Towns और रोडी गबर्ट, इसके ये पांचों स्टार्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मिनिमा के जो है पांचों स्टार्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। फुल प्लेयर की बात करें यहाँ से तो फुल लाइनअप की बात यहाँ देखिए, माइक कॉनली इंपॉर्टेंट है, एल मर्करी इंपॉर्टेंट है, जे वंडरविथ, के ओलियांक आप छोड़ दीजिए, और यहाँ से आपको सी सेक्सटॉन एक इंपॉर्टेंट हो जाता है और माइक बैसी। बाकी यहाँ डब्लू कैसर, ये बहुत काम अच्छा करेगा। पिछले मैच में किसी ने नहीं लिया था बट मैंने लिया था, आप देखिए पिछले मैच में डब्लू कैसलर को, क्योंकि क्रेडिट साढ़े चार है और अच्छा परफॉर्म करके दिया था आपको, ठीक है। कल के मैच में भी हम डब्लू कैसलर लेंगे, क्यों लेंगे? क्योंकि क्रेडिट मैनेज करने में बहुत दिक्कत आएगी, इसलिए डब्लू कैसलर को हम लोग रखेंगे। और इधर से बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर का, तो D Russell, Edward, McDaniel, के जॉन्स, के एंटोनी टॉन्स, आर गोबर्ट। और इधर अगर बात करें तो इधर कुछ खास है नहीं, के एंडरसन है बट क्रेडिट उतना मैनेज नहीं हो पाएगा, जे नोवेल भी नहीं हो पाएगा, टी प्रिंस आप क्रेडिट मैनेज करने के लिए रख सकते हैं और जे मैकलॉगिन क्रेडिट मैनेज नहीं होगा। तो इस इतना ही प्लेयर हमें हम कल टीम बनाएंगे। अब चलिए मैं आपको एक टीम दिखाता हूँ। तो अभी एक टीम देखिए, पहले मैंने यहाँ फॉरवर्ड अभी खाली रखा है। अब देखिए यहाँ इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं बताऊँ, इस चार को तो हम रखेंगे ही रखेंगे नो डाउट। क्यों रखेंगे? के टाउन्स एसपी चॉइस होगा, रूडी गॉबर्ट ही बहुत ही अच्छा परफॉर्म करेगा, एल मर्किन करेगा और डब्ल्यू कैसर क्रिएट के रखेंगे। ये चार तो फिक्स रखिए, इसको आप कर दीजिए फिक्स। अगर जीएल खेल रहे हैं ये चार को फिक्स कीजिए, बाकी चार में आप क्या क्या कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए यहाँ से आपको या तो आप डी रसल के साथ जा सकते हैं या माइक कॉलोनी के साथ जा सकते हैं, या फिर आप यहाँ एडवर्ड के साथ जा सकते हैं या सी सेक्सटोन के साथ जा सकते हैं। अब देखिए मैं एडवर्ड पे रिस्क नहीं लूँगा, मुझे एडवर्ड पे रिस्क लेने का मन नहीं है क्योंकि एडवर्ड अच्छा प्लेयर है, इस पर रिस्क लेंगे दिक्कत हो सकती है। सी सेक्सटोन टाइम मिला तो करेगा परफॉर्म, नहीं मिला तो नहीं करेगा, जिसके कारण बेकार हो सकता है। 11.5 क्रेडिट को हम रिस्क में डाल के नहीं जा सकते, इसलिए हम ए एडवर्ड को ले चलेंगे। अब यहाँ बात है डी रसल या माइक कॉलोनी, किसको लें? तो माइक कॉलोनी से बहुत ही अच्छा परफॉर्म करके दे सकता है आपको डी रसल, बट आप माइक कॉलोनी को भी प्रीफर कर सकते हैं, लेकिन पॉइंट फाइव क्रेडिट बचाने का क्या फ़ायदा होगा वो देखते हैं। अगर हम यहाँ से माइक कॉलोनी लेते हैं और यहाँ से उसके बाद मुझे ऑप्शन मिल रहा है कौन कौन सा, माइक बायसी, जे मैकडेनियल, ठीक है, ये दोनों ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप मैकडेनियल के साथ जाएंगे तो बाकी के एट क्रेडिट में आप किसको ले सकते हैं, रूडी गे को ले सकते हैं, या फिर जे नॉवेल को ले सकते हैं, या जे मकलॉगिन को ले सकते हैं। बट मकलॉगिन और मैगल को लेने का फ़ायदा है नहीं। ऐसे केस में आप यहाँ से आराम से रूडी गे को लीजिए। तो ये एक टीम बन गई, ठीक है, ये फर्स्ट टीम हो गई। सेकेंड टीम की बात करें, अगर आपको रसल लेना है, माइक कॉलोनी नहीं लेना है, रसल को अगर लेना है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, मैं उस केस में बता दूं आपको। तो यहाँ से आप रूडी गे हटा दीजिए और यहाँ से कॉलोनी को हटा के रसल लीजिए। फिर आपको यहाँ से मैकडेनियल को हटाना पड़ेगा, और मैकडेनियल को इसलिए हटाना पड़ेगा क्योंकि मिनोमा के साथ से पाँच प्लेयर हो गए, ठीक है, और पाँच प्लेयर अब इधर से और कोई प्लेयर आपको सेवन पॉइंट फाइव में अच्छा दिखेगा नहीं, ठीक है, उथा जग के साइड से, तो इसलिए यहाँ से हमको मजबूरन हटाना पड़ेगा और वैसे केस में हमको यहाँ से बैसी के साथ जाना पड़ेगा। और बाकी के छः क्रेडिट में आप मैकलॉगिन के साथ जा सकते हैं या फिर आप टी प्रिंस के साथ जा सकते हैं। मैकलॉगिन से अच्छा टी प्रिंस होगा क्योंकि टी प्रिंस बारह पंद्रह पॉइंट दे देगा। तो एक टीम आपकी ये हो गई, ये दोनों अच्छी टीम है बहुत ही, ठीक है। पहली टीम भी बहुत ज़बरदस्त थी और ये टीम भी ज़बरदस्त थी। फाइनल हम लोग सुबह में कर लेंगे कुछ और चीज़ें देखने के बाद। फिलहाल आप दोनों में से कोई टीम लगा सकते हैं। अगर रसल के साथ जाइएगा तो ये टीम रखिए, और अगर आप लोग कॉलोनी के साथ जाना चाहते हैं तो वो टीम रखिए। और अगर आप एडवर्ड पर रिस्क लेना चाहते हैं तो एडवर्ड को हटाइए यहाँ से, उसके बाद फिर जाके यहाँ से आप सीधा मैकडेनियल को लीजिए और एडवर्ड को हटा के सेक्सटोन को ले सकते हैं। लेकिन अब देखिए कोई फ़ायदा हुआ नहीं क्योंकि हम कॉलोनी ले नहीं पाए, सेक्सटोन लिए और यहाँ से और यहाँ से और कोई प्लेयर दिख नहीं रहा ऐसा जिसको ले सकते हैं। ऐसे केस में कोई बेनिफिट मुझे दिख नहीं रहा है। एक चीज़ कर सकते हैं आप, ये काम कर सकते हैं, ठीक है, ये काम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको एडवर्ड पे रिस्क लेना पड़ेगा, सेक्सटॉन लेना पड़ेगा। ये जीएल में आप ये सब टीम लगाते जाइए, जो जो टीम मैं आपको दिखा रहा हूँ वो लगाते जाइए। चार प्लेयर फिक्स किया, बाकी मैं आपको ये दिखा रहा हूँ सारा। एस पी पी की बात करें तो बेस्ट एस पी के टाउन ही है, और पीपी के लिए आप रूडी गवर्ट के साथ ही कल जाइए, ठीक है, या फिर आप पीपी के लिए आप डी रसल को भी ट्राई कर सकते हैं एक दो टीम में। तो इतना ही काफ़ी है इस मैच, दोनों मैच के लिए। और नेक्स्ट मैच दो, दो मैच है, उसकी वीडियो मैं ग्यारह बारह बजे रात तक लेट नाइट दूंगा, ज़रूर उसको भी आप लोग देखिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब लोग सब्सक्राइब कीजिए, आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। और वीडियो एन वी जरूर देखिए। और टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करने के लिए वीडियो का जो टाइटल लिखा है उस पर टच कीजिए, वहाँ से डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, फर्स्ट में ही आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, वहाँ से आप लोग जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम हम लोग टेलीग्राम पे ही आपको देंगे। क्योंकि एनबीए में लास्ट टाइम पे देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि कौन से प्लेयर हैं कौन से नहीं हैं। आप लोग ये कौन प्लेयर खेल रहे हैं नहीं खेल रहे हैं, ये आप रोटो वायर साइट पे आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो जो लोग भी खेलते हैं रोटो वायर पे एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपके टीम में कोई प्लेयर है वो कहीं आउट तो नहीं है, अगर आउट है तो उसको आप लोग रिप्लेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में आपको साढ़े ग्यारह या बारह बजे तक दे दूँगा। धन्यवाद, और सब लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।